वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, ये चल रही है हमारी एक्सेल की सीरीज़ और अब हम शुरू करने वाले हैं फॉर्मूले। हम formula टैब के अंदर पहुंच चुके हैं। यहाँ से एक एक वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी वीडियो मिस ना करें, क्योंकि ये जो सारे फंक्शन हम स्टार्टिंग से सीख रहे हैं इनको एडवांस लेवल तक लेकर के जाएंगे, तो कोई वीडियो आपका मिस ना हो, इस बात का ध्यान रखें और सारे वीडियो पूरे देखें, कोई भी पार्ट स्किप ना करें। तो सभी फंक्शन हम स्टार्टिंग से लेके चलेंगे, कैसे फंक्शन लगाएंगे, क्या-क्या फंक्शन है एक्सेल के अंदर, कितने टोटल फंक्शन है, ये सारा जानेंगे। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Guruji computer course. तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए, यहाँ पे formula के अंदर हमारे पास बहुत सारे formula हैं, अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग फंक्शन है। कहाँ पे हमको कौन सा फंक्शन मिलेगा या फिर किस काम के लिए या हमने क्या रिजल्ट चाहिए, क्या हमारी रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग हमको कौन सा formula अप्लाई करना चाहिए, ये सारा हम धीरे-धीरे सीखते चले जाएंगे। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम जब formula टैब के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे आपको मिल रहा है सबसे पहले तो इंसर्ट फंक्शन। हमने कोई भी फंक्शन इंसर्ट कराना है, कहाँ पे कराना है, तो हम यहाँ से फंक्शन इंसर्ट करा सकते हैं। हमको कौन सा फंक्शन चाहिए, यहाँ पे देखो बहुत सारे आपको फंक्शन मिलेंगे। ये तो है हमारे सारे मोस्ट रिसेंटली यूज जो हमने लास्ट में यूज़ करे हैं। इसके अलावा हमको कौन-कौन से किस कैटेगरी के फंक्शन चाहिए वो सारी कैटेगरी आपको यहाँ नज़र आ जाएंगी। या फिर आप डायरेक्ट यहाँ से भी देखो सभी कैटेगरी हमारे पास अलग-अलग दिखाई दे रखी है आपको। तो सभी कैटेगरी के फंक्शन देखो, यहाँ पे इस कैटेगरी के फंक्शन, यहाँ पे इस कैटेगरी के फंक्शन है ना। कुछ कॉमन फंक्शन होते हैं, यहाँ पे देखो ऑटो सम है, इसके अंदर आपको कुछ कॉमन फंक्शन नज़र आएंगे, सम, एवरेज, काउंट नंबर्स या मैक्स, मिनिमम और कुछ और मोर फंक्शंस हैं। तो फंक्शन को सीखने से पहले थोड़ा सा हम formula लगाने का ज्ञान ले लें कि formula एक्सेल में काम किस प्रकार करता है। आपने मैथ पढ़ा है, मैंने मैथ नहीं पढ़ा है, लेकिन इतना पढ़ा है कि मैं थोड़ा बहुत फंक्शन लगा सकूं, आपको पूरी तरह से सिखा सकूं। तो मैथ के अंदर एक रूल आता है जिसको हम बोलते हैं B O D M A S, है ना, बोर्ड मैथ्स। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? B for brackets, O for of, divide, multiply, adds और सब्ट्रैक्ट। यही होता है ना, यानी कि इसी सीक्वेंस में काम करता है फंक्शन। सबसे पहले ब्रैकेट्स ओपन होती है, फिर ऑफ काम करता है, फिर डिवाइड काम करता है। वही नियम यहाँ पे काम करेगा एक्सेल के अंदर। देखो यहाँ पे कुछ वैल्यू दी गई है मेरे पास, मैं इन सभी वैल्यूज़ को पहले तो देखो जोड़ के देखता हूँ। कैसे जोड़ेंगे हम? जब भी हम कोई formula या फंक्शन अप्लाई करें तो सबसे पहले हम इक्वल साइन लगा के चलेंगे, ये आपने ध्यान रखना है। इक्वल के साथ मेरे पास वैल्यू है टू, हमने इसको जोड़ना है। जोड़ने के लिए चार अर्थमेटिक सिंबल्स यूज होते हैं, प्लस, माइनस, डिवाइड और मल्टीप्लाई। यही सारा काम एक्सेल के अंदर है। कुछ लॉजिकल ऑपरेटर्स होते हैं, less than, greater than, equal to, less than equal to, greater than equal to या नॉट इक्वल टू। इसके अलावा ज़्यादा मैथ इसमें नहीं है। सारा एक्सेल के फंक्शंस का मैजिक रहेगा यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे किया टू, मैंने इसको ऐड कराना है, जोड़ना है, तो हम सिंपली अर्थमेटिक यूज़ करेंगे प्लस का symbol. Four plus six plus eight plus ten, यही वैल्यू है, एंटर प्रेस करा देंगे। इसी प्रकार हमने इनका भी जोड़ कराना है, इनका भी जोड़ कराना है। तब हम देखो यहाँ पे फिर से इक्वल करके इनको ऐड करेंगे, फिर इक्वल करके इनको ऐड करेंगे। तो मैंने आपको बताया था एक फिल डाउन के लिए, है ना, हम सारे फंक्शन को नीचे तक फिल कराना चाहें तो सिंपल हम इसको इस प्रकार से सेलेक्ट करा देंगे और कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो ये फंक्शन सभी में ऐड हो जाएगा। देखो ऊपर formula बार के अंदर आपको ये वैल्यू थर्टी वैल्यू नज़र नहीं आ रही होगी, जो हमने अभी formula अप्लाई किया था वो formula नज़र आ रहा है, है ना। अब ये सभी जगह थर्टी थर्टी आ गया क्योंकि सभी में सेम वैल्यू है। हम कोई भी वैल्यू चेंज करें, मैं यहाँ पे सिक्सटीन कराता हूँ, देखो ये अभी भी थर्टी है, जबकि यहाँ पे बढ़ जाना चाहिए, तभी तो मैजिक आएगा एक्सेल का। अगर हमने मैनुअली ऐड कराना है तो फिर एक्सेल के मैजिक का फ़ायदा क्या हुआ। तब देखो क्या किया हमने यहाँ पे, हमने ये वैल्यू ऐड करी है, हमने वैल्यू ऐड नहीं करनी है, हमने formula अप्लाई करना है। एक्सेल में जब भी काम करना है वैल्यूज़ पे नहीं, हमने सेल पे काम करना है। तो यहाँ पे मैं इसको डिलीट कराता हूँ, हमने वैल्यू नहीं, हमने सेल ऐड करने पड़ेंगे। मैं यहाँ पे करता हूँ इक्वल, और यहाँ पे दो नहीं, यहाँ पे ये सेल का नाम दे देंगे। ये सेल कौन सा है ये मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाया था। यदि आप रेगुलर यूज़र हैं हमारे, देख रहे हैं लगातार पूरी सीरीज़, तो आपको पता होगा कंप्लीट सेल क्या होता है, रेंज क्या होती है, नेम बॉक्स कहाँ पे मिलेगा, है ना, सब चीज़ें मैंने आपको बताई है। तो ये सेल है हमारा, देखो कॉलम नंबर सी और रो नंबर थ्री सी थ्री, है ना। तो हम यहाँ पे टाइप करेंगे सी थ्री प्लस, हम इस प्रकार से माउस से भी क्लिक करा सकते हैं तो ये भी ऑटोमेटिक उठा लेगा। देखो डी थ्री इसने अपने आप ले लिया cell address, plus sign use करेंगे। इसके अलावा हम कीबोर्ड से एरो की का भी यूज़ कर सकते हैं। लेफ्ट एरो से हम इधर ऐसे आएंगे तो देखो यहाँ पे ये पहुँच जाएंगे हम ई थ्री के अंदर। फिर से प्लस साइन यूज़ करेंगे, फिर से एरो की यूज़ करेंगे, फिर से प्लस यूज़ करेंगे, माउस से ऐसे भी क्लिक कर सकते हैं। तो कोशिश करें जितना ज़्यादा आप कीबोर्ड का यूज़ करें, जल्दी काम होता है, अच्छा काम होता है। सारे सेल हमने डाल दिए, एंटर प्रेस करा देंगे, रिजल्ट हमारा वही आ गया। क्योंकि जो सेल हमने यहाँ पे दिए हैं उन सेल्स में वही तो वैल्यू है जो हमने पहले वैल्यू जोड़ी थी, तो उस सेल में जो भी वैल्यू होगी वो यहाँ पे ऐड कर देगा, नीचे तक फिल करा देते। देखो इसके अंदर अब थर्टी नहीं फोर्टी है, यहाँ भी हम चेंज कराएं, मैं यहाँ पे फोर्टी कराता हूँ, देखो ये ऑटोमेटिक सिक्सटी सिक्स हो गया।
तो ये तो तरीका था हमारा formula अप्लाई करने का तरीका। अब इसके अंदर हम ये रूल अप्लाई करके देखते हैं। मैं डिलीट कराता हूँ और यहाँ पे इस रूल के अकॉर्डिंग मैं करता हूँ, देखो इक्वल ये सेल मैं पहले करता हूँ प्लस, दूसरा सेल माइनस, तीसरा सेल मल्टीप्लाई चौथा और डिवाइड बाई पांचवा। आपने देखा मैंने कैसे ऐड किया, मैंने किया प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड, एंटर प्रेस करा देंगे, ये रिजल्ट आ गया 37.2। थोड़ा सा सैम्पल चेंज कर दे, मैं यहाँ पे कराता हूँ इक्वल और एज इट इज़ मैं यहाँ पे ये सेल और अब प्लस की बजाय पहले मैं माइनस यूज़ कर दूँ, ये सेल मल्टीप्लाई ये सेल डिवाइड बाई ये सेल और प्लस ये सेल, एंटर प्रेस करेंगे। सैम्पल हमारे सारे वो के वो हमने जैसे चार सैम्पल यहाँ पे यूज़ करते चारों हमने यहाँ पे यूज़ कर लिए और एंटर प्रेस करा देंगे। रिजल्ट आप देख सकते हो, वैल्यू हमने कोई चेंज नहीं करी है, हमने सिर्फ सैम्पल इधर से उधर किए हैं। या फिर यहाँ पे देखते हैं हम, इसमें मैं क्या करता हूँ, पहले मैं यहाँ पे ब्रैकेट लगा देता हूँ। अभी तो रिजल्ट था 37.2, लेकिन अब जैसे ब्रैकेट्स मैंने यहाँ पे लगा दी तो अब रिजल्ट आपको दिखाई देगा 29.2। अब समझ गए ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि ये इस नियम को फॉलो कर रहा है। यहाँ पे पहले ब्रैकेट्स ओपन हो रही है, फिर ऑफ यहाँ पे होता नहीं है, सीधा डिवाइड यूज़ होगा, उसके बाद मल्टीप्लाई होगा, उसके बाद ऐड और फिर सब्ट्रैक्ट होगा। तो ये नियम भी क्लियर, हमने दो चीज़ें क्लियर कर ली कि formula कैसे अप्लाई करेंगे और बोडमास का नियम यहाँ पे कैसे लागू होता है। ठीक है, अब चलते हैं फंक्शन के ऊपर। आज हम क्लियर करेंगे सम फंक्शन को। पहले कुछ एक दो formula और देख लिया हमने, प्लस का देखा है, माइनस का देख लिया, मल्टीप्लाई करा के देखते हैं। ये देखो कुछ आइटम लिए मैंने यहाँ पे सारे, है ना, इधर इनके रेट दिए गए हैं, ये क्वांटिटी दी गई है, हमने टोटल निकालना है। तो टोटल के लिए सीधा हम रेट मल्टीप्लाई क्वांटिटी करेंगे और मल्टीप्लाई साइन के लिए सीधा formula यूज़ कर सकते हैं। इक्वल का साइन दिया, ये सेल हमारा डी सेवनटीन और एस्टरिस्क यानी कि मल्टीप्लाई का साइन यहाँ पे लगाएंगे, ये मल्टीप्लाई का काम करता है जो स्टार लगाते हैं। दूसरा सेल और एंटर, हो गया काम। देखो यहाँ पे इसी फॉर्मूले को इस प्रकार से भी हम नीचे ड्रैग करा सकते हैं। ये सभी का मल्टीप्लाई यहाँ पे आ गया। इन सभी का जोड़ कराना है, टोटल कितने के हुए आइटम या टोटल क्वांटिटी कितनी हुई, तब उसके लिए हम ऐड कर सकते हैं ना, इक्वल ये सेल प्लस ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये प्लस ये। लेकिन यदि ये वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं तब हम कब तक प्लस करेंगे। इसके लिए एक्सेल ने एक फंक्शन दिया है हमको, सम फंक्शन, जिसको हम ऑटो सम, यहाँ पे आप ये आड़ा टेढ़ा डब्लू देख रहे हैं ना, ये ऑटो सम का साइन है। हम यहीं पे यदि क्लिक करा दें सीधा सीधा तो देखो यहाँ पे इसने ये पूरी रेंज उठा ली। ये कह रहा है इक्वल सम ई सेवनटीन से ई ट्वेंटी टू, है ना, ये सीधा सम करा देता है। क्या कह रहा है सम, कैसे कैसे सम कर सकते हैं हम, अब इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं। देखो हम करते हैं इक्वल सम, ये क्या करेगा, ये करेगा add all the numbers in a range of cell. हम जितने भी सेल्स की रेंज यहाँ पे इसके अंदर प्रोवाइड कराएंगे, इसको हम ये रेंज दे दें, ये भी दे दें, ये भी रेंज दे दें, तो ये क्या करेगा, सभी का सेल्स का यदि उसमें नंबर हैं तो उनका ऐड करके दे देगा, सिर्फ नंबर्स का, ना कि अल्फ़ाबेट का। ठीक है, ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं। तो अब दिखा रहा है यहाँ पे इसमें हम कितने पैरामीटर यूज़ कर सकते हैं, कौन-कौन से आर्गूमेंट यहाँ पे आते हैं। इसके अंदर एक ही आर्गूमेंट आता है, नंबर वन कोमा, उसके बाद देखो ये स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर दिख रहा है आपको, इसका मतलब है ये ऑप्शनल है। जो भी स्क्वायर ब्रैकेट में नज़र आए वो पैरामीटर ऑप्शनल होता है। हम यहाँ पे number two comma dot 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 multiple numbers यहाँ पे दे सकते हैं हम। एग्जाम्पल के लिए मैं नंबर यहाँ पे दे दूँ, ये यहाँ से यहाँ तक इस प्रकार से पहला cell E seventeen colon use करेंगे और आखिरी का सेल ई ट्वेंटी टू। तो ये जो बीच के कोलन जो साइन है ये यदि हमने बीच में लगा दिया तो इसका मतलब है कि एक मल्टीपल सेल्स की रेंज यहाँ पे डिफाइन करा देता है, और उस रेंज के अंदर जितनी भी वैल्यू होंगी, जितने भी सेल्स होंगे, उन सभी की वैल्यूज़ का ऐड करा देगा। सिर्फ यही पैरामीटर यहाँ पे हम दे सकते हैं और एंटर प्रेस करा देंगे तो देखो वही रिजल्ट आ रहा है। अब ऑप्शनल क्या होता है, ऑप्शनल पैरामीटर के लिए देखो हमने एक रेंज यहाँ पे पास करा दी, हम कोमा यूज़ करते हैं यहाँ पे, और दूसरा नंबर भाई हमने इसको भी इसी में जोड़ना है, इस प्रकार से हमने दूसरी रेंज पास करा दी। कोमा करके तीसरा नंबर भी हम यहाँ पे दे सकते हैं, देखो number three comma number four, multiple हम यहाँ पे पैरामीटर यूज़ कर सकते हैं। तीसरा हमने ये भी दे दिया, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और एंटर प्रेस कर देंगे, देखो इन सभी का सम यहाँ पे आ गया। तुमको बार-बार सभी को जोड़ना है तो सम लगाने की ज़रूरत नहीं है, बार-बार हमको एक ही बार सम लगा के हम मल्टीपल नंबर्स इसमें दे सकते हैं। एक और शॉर्टकट भी आती है सम का यूज़ करने के लिए। हम यहाँ पे यदि अपने कीबोर्ड से ऑल्ट के साथ इक्वल साइन प्रेस करें तब भी ये पूरी रेंज प्रोवाइड करा देता है और एंटर प्रेस करा देंगे, शॉर्ट की का यूज़ कर लेते हैं। लेकिन इसमें एक थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, यदि आपके पास डेटा जब बहुत ज़्यादा है और बीच में कोई सेल हमारा ब्लैंक है, तब देखो यदि हम करते हैं यहाँ पे ऑल्ट इक्वल, तो देखो यहाँ पे क्या कर रहा है ये, ये जहाँ भी इसको ब्लैंक मिल गया ये वहाँ से एक रेंज ब्रेक मान लेता है, पैराग्राफ, यानी कि इसके बाद इसको नहीं मिल रहा है तो ये इतनी ही रेंज मानेगा, चाहे इससे ऊपर सारी रेंज बची हुई हो। बस इस चीज़ का आपने खास ख्याल रखना है। फिर हमने क्या करना पड़ेगा, जो पहला सेल है हमारा वो देखना पड़ेगा कौन सा सेल है और उसमें हमने ओनली उसका नंबर चेंज करना पड़ेगा। पहला हमारा सेवनटीन है और एंटर प्रेस कर देंगे, हो गया काम। वापस से मैं अंडू कराता हूँ और थोड़ा सा ऊपर लेके चलते हैं वापस से, ये भी मैं डिलीट करा देता हूँ। अब देखिए हमने यहाँ पे इसका सम यहाँ चाहिए, इसका सम यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, और इधर इनका ऐसे भी सम हमको ही कराना है, तो थोड़ा सा तो हमारा समय लगेगा। कितना समय लगेगा, पहले तो हम यहाँ पे करेंगे ऑल्ट इक्वल और एंटर, हो गया। इसको हम नीचे तक फिल करा देंगे।
फिर हम इधर आएंगे, इधर करेंगे ऑल्ट इक्वल और अब हम इसको यहाँ तक नीचे फिल करा देंगे। हो गया काम। लेकिन ये समय भी हम नहीं लगाएं तो देखो कैसे करेंगे, हम पहले ही इनको सेलेक्ट करा लें, ऑल्ट इक्वल, हो गया काम। जब इधर हम ये काम कर सकते हैं तब हम इन सभी को ऐसे भी तो सेलेक्ट करा सकते हैं, है ना। ऐसे सेलेक्ट करा के कर देंगे ऑल्ट इक्वल, बस एकदम से सभी का सम आ गया। इसी प्रकार के कुछ और फंक्शन है जो मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, आप पहले उनको खुद ट्राई कीजिए और फिर नेक्स्ट वीडियो में हम उनको जानेंगे। जैसे कि एक फंक्शन होता है count, counta, count blank, average, max, min, ये सारे आपने यूज़ करने हैं। इनमें ज़्यादा पैरामीटर नहीं है, सम की तरह से ही है। काउंट क्या काम करता है, काउंट सिर्फ उन सेल को काउंट करेगा जिनके अंदर नंबर्स हैं और जो ब्लैंक नहीं है, फिल है लेकिन जिनमें नंबर है। काउंटा ये ऑल फिल सेल को काउंट करेगा, चाहे उसमें नंबर हो या अल्फ़ाबेट हो। Count blank only blank cells count करेगा। एवरेज का फंक्शन एवरेज निकाल के देगा हमको। मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास क्वांटिटी अलग-अलग है या रेट अलग-अलग है, हम एवरेज रेट निकालना चाहें तो हम इनकी एवरेज निकाल सकते हैं। सभी को हम जोड़ देंगे और टोटल काउंट करके उसको डिवाइड कर देंगे। इतना काम करने की बजाय हम सिर्फ एवरेज फंक्शन से भी काम चला सकते हैं, या फिर इस सेल में या इस सेल में या फिर पूरे एरिया के अंदर पूरे अरे में मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है और मिनिमम वैल्यू कौन सी है, ये देखने के लिए हम मैक्स और मीन फंक्शन का यूज़ करेंगे। इनको हम प्रैक्टिकली नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। फिलहाल ये आपके लिए होमवर्क है, एक बार ट्राई करके देखें। ओके, आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।